नमस्कार दोस्तों, NIFTY चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड, जैसा कि मैंने कल कहा ही था कि कोई भी उछाल आए अठारह तीन सौ पचास, अठारह तीन सौ सत्तर तक आपने अपनी पुट लेनी है, अठारह तीन सौ की चाहे अठारह चार सौ की पुट ले लीजिए। आपको नीचे क्या मिलेगा, 18176, और उसके बाद अगर फिर टूट गया तो नीचे 18090। और जैसे ही 18090 आए, आपने साथ के साथ अठारह एक सौ की कॉल लेनी है और नीचे स्टॉप लॉस अठारह जीरो पचास का। बिल्कुल वैसे ही डिट्टो जैसे मैंने कहा था कल, सेम टू सेम वैसे ही हुआ। और हमें डाउन साइड पुट में 250 पॉइंट और फिर कॉल में हमें फिर से तकरीबन 200 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ। तो इस तरह से साढ़े चार सौ पॉइंट का प्रॉफिट हमें NIFTY में हुआ। और ऐसे ही bank NIFTY में मैंने आपको कहा था कि आपने three nine double four three तक कोई डिप आए आपने बाय करना है और ऊपर हमें क्या मिला, हमें मिला चालीस दो सौ। मतलब इसमें भी हमें क्या मिला, तकरीबन तकरीबन आप ये लगा लीजिए हमें 700 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ। 700 यहाँ, साढ़े चार सौ वहाँ, साढ़े ग्यारह सौ पॉइंट का प्रॉफिट क्यों हुआ? इसलिए हुआ कि आपको एक दिन पहले ही पता था कि क्या होना है और ये सब कुछ एक टेक्निकली समझ के हुआ और आपको लेवल्स का पता था, मार्केट लेवल्स के अकॉर्डिंग चलती है। जो दर्शक नए आए हैं वो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं, नीचे फ्री टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया उसे जरूर क्लिक करें। वहां पर भी हम सुबह सुबह बता देते हैं कि आज क्या हो सकता है। और उसके अलावा नीचे फ्री ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म जो दिए हैं वो भी आप वहां से अपना अकाउंट खोल सकते हैं, एंजल ब्रोकिंग, उसके अलावा इंडिया इन्फोलाइन और साथ में एलिस ब्लू। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। तो हमने तीन स्टॉक दिए थे कल। पहला तो था मेट्रोपोलिस। मेट्रोपोलिस हमने 2874 पे लिया और हमें क्या मिला, 2962, लगभग 70 पॉइंट का प्रॉफिट हमें यहाँ से हुआ। दूसरा दिया था जी, जी एंटरटेनमेंट, वो हमने 323 पे लिया, 331 मिला, 8 पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ से हुआ। और तीसरा दिया था भारती एयरटेल। भारती एयरटेल जिसने 696 पे लिया वो 696 पे क्लोजिंग हुई, जिसने 698 या 705 पे भी लिया उनका भी स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ। और जिनके पास है वो रखें। भारती एयरटेल तो बड़ा ही स्ट्रॉन्ग स्पोर्ट, स्ट्रॉन्ग स्टॉक है और ये 688 के स्टॉप, स्टॉप लॉस के साथ आप होल्ड रख सकते हैं। ऊपर टारगेट 736 जरूर मिलेगा। तो तो अब हम बढ़ते हैं कल के लिए जो तीन स्टॉक्स हम लेकर आए हैं जो आपके लिए। सबसे पहले है टाटा मोटर। ये टाटा मोटर को हम डेली चार्ट पे लेकर आते हैं जी। अब देखिए डेली चार्ट पे टाटा मोटर फिर से नीचे से रिकवर हो रहा है। ये पहले काफ़ी गिरावट आई, प्रॉफिट बुकिंग आई, जिसे हम गिरावट नहीं कहेंगे, जस्ट प्रॉफिट बुकिंग आई, और प्रॉफिट बुकिंग के बाद फिर से संभला है ये, और 471 तक कोई भी डिप आए बाय करना है, और 462 का स्टॉप लॉस रखिए, टारगेट 526 और 559 तक हमें कल ही मिल सकता। दूसरा जो स्टॉक रहेगा वो है केनरा बैंक। केनरा बैंक क्या है? केनरा बैंक ने जो 192 है उससे फिर से सपोर्ट ली है। ये देखिए पहले एक डिप आई, आज फिर से सपोर्ट ली क्योंकि इंडेक्स संभला, जैसे ही इंडेक्स संभला ये फिर से संभल गया। और bank nifty जैसे कि पूरे मोमेंटम पर है, और इसमें जितने भी bank nifty के स्टॉक्स हैं उनमें सबसे अच्छा केनरा बैंक का चार्ट है। तो केनरा बैंक को आप बाय कीजिए 192 तक के किसी भी डिप तक, कोई भी डिप आए बाय कीजिए। 186 का स्टॉप लॉस रखना है, ऊपर टारगेट 200 और 207 तक के हमें मिल सकते। तीसरा जो स्टॉक है वो है H D F C. H D F C ये देखिए एच डी एफ सी ने डबल बॉटम पैटर्न बनाया है, और जब भी डबल बॉटम पैटर्न बनता है तो स्टॉक झूम उठता है। क्यों? ये चीज़ मैंने अपने लेक्चर में समझाई है। और वहाँ पर जैसे मैंने भारती एयरटेल दिया था उस टाइम तो वो सिर्फ तीन सौ साढ़े तीन सौ का था, और आज देख लीजिए वो कहाँ पर है। और मैंने यही टारगेट वो तब दिए थे आज से 2-3 महीने पहले। तो वैसे ही एच डी एफ सी का भी चार्ट बन रहा है और एच डी एफ सी भी ब्रेकआउट देने के लिए तैयार है। अभी हालांकि ब्रेकआउट नहीं दिया, फिर भी मैंने ब्रेकआउट से पहले ही इसे आपको दिया है कि हो सकता है कल ब्रेकआउट आ जाए। तो आपने क्या करना है, two eighty two eight double four के ऊपर अगर खुले तभी बाय करना है, वैसे नहीं करना। 2845 या 2850 के ऊपर मिले तब बाय करना है। स्टॉप लॉस 2838 का रखना है, टारगेट 2853 और 2857 के रहेंगे। और जैसे ही 2857 क्रॉस हुआ तो इसके ऊपर ब्रेकआउट आ जाएगा। ब्रेकआउट कहाँ तक लेके जाएगा हमें? वो लेके जाएगा 2869, 2872, 2876 और टू, डबल एट जीरो तक लेकर 2880 तक के लेवल हमें कल ही मिल सकते हैं अगर अट्ठाईस सौ सत्तावन के ऊपर एच डी एफ सी निकल गई। तो ये थे तीन स्टॉक्स। अब हम आते हैं बैंक। अब थोड़ा सा समझ जाएं कि अभी आ, हम समझते हैं कि आखिर हुआ क्या। देखिए जैसे कि मैंने कल समझाया था कि NIFTY नीचे जा रही है, bank nifty ऊपर जा रही है। तो bank nifty के ऊपर की मैंने बताया था ऊपर जाएगी। आज ये ज़रूर है कि NIFTY वाले जो बेयर्स थे उन्होंने अपना यह बात जरूर पुगा ली कि हाँ हम नीचे जाएंगे और वो अपना टारगेट हिट करेंगे। और उसमें bank nifty ने भी साथ भी दिया उनका कि चलो मैं आपके साथ ही चलती हूँ। और जैसे ही उनका प्रॉफिट बुक हुआ बेयर्स का, फिर वो अपना भाग ली, क्योंकि फिर bank nifty की बारी थी। उसने कहा कि अब मेरी बारी है, चलो अब ऊपर चलते हैं। तो उसने जाना ही था ऊपर। bank nifty काफ़ी देर से तड़प रहा था, कब से, पिछले दो तीन दिन हो गए थे bank nifty काफ़ी तड़प रहा था कि मैंने ऊपर जाना है, मैंने ऊपर जाना है, पर वो जा नहीं रहा था। मैंने आपको कहा भी था कि इसकी रैली ड्यू है, तो वो आज रैली आई। तो अब काफ़ी स्ट्रॉन्ग है bank nifty. bank nifty की कैंडल काफ़ी बुलिश है, bank nifty ने ब्रेकआउट भी दे दिया है, बिल्कुल नए लेवल्स पे पहुंच चुका है। वो bank nifty काफ़ी हाई तक जाएगा। कहाँ तक जाएगा? ये जाएगा four zero four five zero, चालीस चार सौ पचास तक जाएगा। अब आपने क्या करना है, three nine eight two seven तक कोई भी डिप आए आपने उनतालीस आठ सौ की कॉल बाय करनी है। Three nine eight double zero की कॉल आपने बाय करनी है। स्टॉप लॉस आपने लगाना है उनतालीस सात सौ या उनतालीस सात सौ पचास के आसपास का। ऊपर जो टारगेट आपको मिलेंगे चालीस दो सौ फिर से मिल जाएंगे और चालीस चार सौ पचास तक के टारगेट हमें फाइनली मिल सकते हैं। ये हमारा फाइनल टारगेट होगा चालीस चार सौ पचास। चालीस चार सौ पचास के बाद हम फिर आपको बताएंगे कि अब क्या करना है। तो नीचे की ओर पुट कहाँ लेनी है, जैसे ही उनतालीस सात सौ टूटे आप पुट ले सकते हैं उनतालीस आठ सौ पचास के स्टॉप लॉस के साथ। नीचे टारगेट फिर से three nine five four three मिल सकते हैं और three nine four four three भी मिल सकते हैं। पर एक चीज़ का ध्यान रखिए, अगर ये आ भी गए वापस उनतालीस पाँच सौ चालीस या उनतालीस चार सौ चालीस, तो आपने फिर से वहाँ पे कॉल लेनी है उनतालीस चार सौ की या उनतालीस पाँच सौ की, उनतालीस तीन सौ के स्टॉप लॉस के साथ, और फिर से वापस हमें ऊपर के टारगेट मिलेंगे। तो ये था कॉल और पुट का ब्यौरा। अब हम आते हैं nifty की ओर। इंडिया विक्स 18.04 ग्राफ नीचे आ गया है, ये बुल्स के फेवर में है। पुट कॉल रेशियो काफ़ी ज़्यादा हल्की हो गई है, देखिए 0.77 काफ़ी नीचे है, ये बुल्स के बिल्कुल फेवर में है। तो अब इससे ये भी पता चलता है बेयर्स ने अपनी पूरी पूरी तसल्ली कर ली है। क्यों तसल्ली मैं कह रहा हूँ, क्योंकि अठारह छः सौ से हम अठारह हज़ार पर आ गए, तो ये काफ़ी था, 600 पॉइंट का गिरावट काफ़ी होती है, काफ़ी हो चुकी है। उसके बाद ऑप्शन चेन देखिए, देखिए ऑप्शन चेन तो क्लियर कह रही है कि अभी भी रेजिस्टेंस स्ट्रॉन्ग है, अभी भी बेयर्स हावी हैं। ये देखिए अठारह दो सौ पर ही काफ़ी ज़्यादा कॉल राइटर एक्टिवेट हैं, बयालीस लाख तीस हज़ार कॉल राइटर एक्टिवेट हैं, तीस लाख तिरसठ हज़ार आज ही ऐड हुए हैं। और इसके अलावा अठारह पाँच सौ, अठारह चार सौ, अठारह तीन सौ काफ़ी हैवी कॉल राइटिंग है। और उसके साथ साथ सबसे ज़्यादा अठारह दो सौ पर कॉल राइटिंग काफ़ी ज़्यादा, हालांकि सबसे ज़्यादा अठारह पाँच सौ पर है, उससे थोड़ा सा कम बराबर ही कहेंगे अठारह दो सौ पर, मतलब अठारह दो सौ से लेकर अठारह पाँच सौ तक काफ़ी हैवी कॉल राइटिंग हुई है। मार्केट तो ये कह रही है कि अभी भी मार्केट ऊपर नहीं जाएगी, ये नीचे ही रहेगी, ये ऑप्शन चेन कह रही है, मैं नहीं कह रहा। अभी हम चार्ट के अकॉर्डिंग मैं बताऊंगा कि होना क्या है। तो अठारह आपने नीचे देखिए, अठारह एक सौ, अठारह दो सौ, अठारह तीन सौ, यहाँ पर पुट राइटर एक्टिवेट है। सबसे ज़्यादा तो अठारह दो सौ पर ही है और अठारह एक सौ पर ही है। वो तो आपको पता ही क्यों है, टेक्निकली अठारह हज़ार अठारह हज़ार पचास, अठारह एक, अठारह जीरो नब्बे जो मैंने बताए हैं सपोर्ट, उसी की वजह से अठारह हज़ार, अठारह एक सौ और अठारह दो सौ तक पुट राइटर, अठारह तीन सौ पे बिल्कुल भी पुट राइटिंग नहीं है। हालांकि पुट राइटर ने अपनी कोई भी ग्रिप अठारह तीन सौ तक भी नहीं ली है, मतलब अठारह तीन सौ भी कल के लिए मिलना फ्राइडे को भी मुश्किल होगा ऑप्शन चेन के अकॉर्डिंग। अब हम आते हैं चार्ट के अकॉर्डिंग। देखिए चार्ट में देखिए कैंडल बेरिश पर नीचे से काफ़ी लंबी शेडो, मतलब बाइंग नीचे से क्लियर कट दिखाई दे रही है। अब आपने करना क्या है, 18090 तक कोई भी डिप आए आपने बाय करनी है अठारह एक सौ की कॉल, अठारह जीरो पचास का स्टॉप लॉस रखना है और ऊपर टारगेट हमें कौन से मिलेंगे, अठारह दो सौ, फिर अठारह तीन सौ पचास, सीधा ही डेढ़ सौ पॉइंट का अप है, उससे पहले कोई भी रुकावट नज़र नहीं आ रही। तो अठारह तीन सौ पचास, अठारह तीन सौ सत्तर, उसके बाद अठारह चार सौ बत्तीस, जो कि हमारा फाइनल टारगेट रहेगा। अब सवाल उठता है कि मार्केट अगर गैप अप खुलती है फिर क्या करें। अगर मान लीजिए अठारह दो सौ के ऊपर मार्केट खुलती है तब भी आप अठारह दो सौ की कॉल बाय कीजिए और नीचे स्टॉप लॉस आप लगाइए अठारह एक सौ सत्तर का या अठारह एक सौ पचास का, और फिर भी टारगेट वही one eight three five zero, one eight three seven one, one eight four three two तक के हमें मिलेंगे। ध्यान रहे कि अठारह चार सौ बत्तीस हमारा एक फाइनल टारगेट रहेगा, क्योंकि अब ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करेगा अठारह चार सौ बत्तीस। नीचे की ओर क्या है, नीचे की ओर अगर अठारह जीरो पचास टूटे तो आपने पुट लेनी है अठारह एक सौ की। नीचे जो टारगेट रहेंगे one seven nine eight zero और वन सेवन नाइन फोर थ्री बस। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ट्वेंटी डेमा आ गया है, ट्वेंटी डेमा धीरे धीरे हमारे पास आ रहा है, तो ये एक बहुत अच्छी बात है, एक बहुत बड़ी सपोर्ट हमारे पास आ रही है। तो सत्रह नौ सौ तरतालीस, सत्रह नौ सौ पचास एक बहुत बड़ा सपोर्ट बन जाए, बन गया है आज ही, क्योंकि ट्वेंटी डेमा काफ़ी ऊपर देखिए नाइन्टी डिग्री एंगल में ऊपर आ रहा है। तो सत्रह नौ सौ पचास तक ही मार्केट गिरेगी अगर अठारह जीरो पचास के नीचे मार्केट टूट भी गई। कहने का मतलब ज़्यादा रिट्रेसमेंट नहीं है नीचे, ज़्यादा से ज़्यादा सौ पॉइंट की है अठारह जीरो पचास के नीचे भी, इसलिए मार्केट स्ट्रॉन्ग है। तभी मैं कहता हूँ कि जैसे ही मान लीजिए ये अठारह जीरो पचास पर ही आ गया ट्वेंटी डेमा धीरे धीरे, तो अठारह जीरो पचास एक बहुत बड़ी सपोर्ट का काम करेगा लॉन्ग टर्म में भी। तो फिर भी अब एक चीज़ और बता दूं, जैसे सत्रह नौ सौ पचास आए तो वहाँ पर वापस आपको सत्रह नौ सौ की कॉल बाय कर लेनी चाहिए, स्टॉप लॉस आपको रखना चाहिए सत्रह आठ सौ पचास का, और ऊपर टारगेट फिर वापस वहीं वाले कौन कौन से अठारह जीरो नब्बे तक के मिलेंगे। और अब ये कि मार्केट कहाँ जाएगी कल, देखिए मार्केट के ऊपर जाने के संकेत है, मार्केट ऊपर जाएगी। क्यों जाएगी? क्योंकि bank nifty जैसे कि मैंने बताया काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, bank nifty ही निफ्टी को खींच कर ऊपर ले जाएगी, और bank nifty ने आज निफ्टी को खींचा है। और कल ऐसा लग रहा है कि जो निफ्टी के स्टॉक हैं वो भी काफ़ी मदद करेंगे ऊपर लेकर जाने। जैसे कि मैंने एच डी एफ सी बताया है और जो दूसरा स्टॉक बताया टाटा मोटर, ये काफ़ी हैवी वेटेज रखते हैं निफ्टी में। तो ये लग रहा है कि क्योंकि bank nifty है, फाइनेंस के स्टॉक्स हैं, ये सब NIFTY को स्ट्रॉन्ग सपोर्ट देंगे और NIFTY के ऊपर जाने के संकेत क्लियर क्लियर मिल रहे हैं। तो कल bank nifty ऊपर जानी चाहिए और NIFTY ऊपर खुलेगी। बाकी आपने लेवल्स के अकॉर्डिंग काम करना है, स्टॉप लॉस बना के रखना है। स्टॉप लॉस का दामन बिल्कुल नहीं छोड़ना। अगर स्टॉप लॉस नहीं लगाया तो आप स्टॉक मार्केट में बर्बाद भी हो सकते हैं। इसलिए ये चीज़ का ध्यान रखिए कि बिना स्टॉप लॉस के कभी भी काम नहीं करना। तो मैं फिर से एक बार रिपीट कर दूं, अठारह दो सौ के ऊपर खुले अठारह दो सौ की कॉल, स्टॉप लॉस वन अठारह एक सौ पचास और अठारह जीरो नब्बे तक कोई डिप आए तो अठारह एक सौ की कॉल, स्टॉप लॉस अठारह जीरो पचास, अठारह जीरो पचास के नीचे अगर आ, आ, जाती है मार्केट तो अठारह एक सौ की पुट, स्टॉप लॉस अठारह जीरो नब्बे। तो नीचे के टारगेट मैंने बता दिए, ज़्यादा से ज़्यादा सत्रह नौ सौ चालीस, सत्रह नौ सौ पचास, जहाँ पर ट्वेंटी डैमा आ चुका। तो ये था हमारा complete trade setup Nifty, bank Nifty और तीनों स्टॉक्स। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you, धन्यवाद।